Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? जैसा कि आपने थंबनेल से गैस कर ही लिया होगा, आज का जो हॉल वीडियो है वो है एक skirt haul वीडियो, जिसमें मैं आपके साथ फोर ट्राई ऑन शेयर करूंगी और इन स्कर्ट्स की ओवरऑल डिटेलिंग भी बताऊंगी। तो ज़्यादा बातें नहीं करते, आइए वीडियो स्टार्ट। तो जो पहली स्कर्ट आप ट्राई ऑन में देख रहे हैं ये है सासाफरास ब्रांड की, जो कि ग्रीन बेस में पिंक फ्लावर्स का बहुत ही सुंदर कॉम्बिनेशन है। गाइस, मेरी हाइट फाइव फाइव है और इस स्कर्ट में मेरी साइज़ थर्टी है, जिससे कि आप आइडिया लगा सकते हैं आपकी हाइट के अकॉर्डिंग इस स्कर्ट की लेंथ कहाँ तक आएगी। इसका जो मटेरियल है वो है पॉलीक्रैप मटेरियल। इस स्कर्ट में आपको इलास्टिक वेस्ट मिल जाएगी और जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक प्लेटेड pattern skirt है। इसकी स्टिचिंग भी काफ़ी फाइन तरीके से की गई है। इसका कपड़ा आपको थोड़ा थिन लग सकता है, बट ये सी थ्रू बिल्कुल भी नहीं है। एंड इसकी जो प्राइस है वो है एट ज़ीरो नाइन रुपीज़। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट ट्राई ऑन की तरफ। तो जो सेकंड स्कर्ट मैंने इस वीडियो में ली है वो है ये पोल्का डॉट प्रिंट स्कर्ट, जो कि एक flared skirt है एंड इसमें भी मेरा साइज़ थर्टी है। गाइस, जैसा कि आप सब जानते हैं कुछ फैशन स्टाइल एवरग्रीन रहते हैं जिनमें पोल्का डॉट भी एक है। इसकी जो प्राइस है वो है four nine one rupees and ये बेरी लश ब्रांड की है। इसकी हाफ वेस्ट इलास्टिक है एंड हाफ वेस्ट बेल्ट है। इसका फैब्रिक पॉलिएस्टर है एंड ये पहनने में भी काफ़ी कंफर्टेबल है और क्योंकि इसका बेस कलर ब्लैक है और आप सब जानते हैं ब्लैक कलर सभी कलर्स के साथ मैच होता है, तो आप इसे अपनी पसंद के अकॉर्डिंग किसी भी कलर के टॉप के साथ पहन सकते हैं। तो आइए चलते हैं अपनी थर्ड स्कर्ट की तरफ। तो जो थर्ड स्कर्ट मैं आपके लिए लाई हूँ वो है एक प्योर कॉटन मटीरियल में, जिसे आप ट्राई ऑन में देख रहे हैं। ये एक पिंक कलर में प्रिंटेड स्ट्रेट स्कर्ट है जो कि ड्रेसबेरी ब्रांड की है एंड इसकी जो प्राइस है वो है नाइन फोर फोर रुपीज़। गाइस, क्योंकि ये एक स्ट्रेट ड्रेस है इसलिए इसको न्यू लुक देने के लिए यहाँ पर एक कट दिया हुआ है एंड नॉन फंक्शनल बटन का पैटर्न भी दिया हुआ है। इसकी वेस्ट डाउन इलास्टिक है जिसमें आपको बेल्ट भी नहीं मिलेगी एंड इसमें भी मेरा साइज़ थर्टी है। अगर आप इसे परचेज़ करते हैं तो आपको अपनी हाइट के साथ अपनी वेस्ट का भी मेज़रमेंट ध्यान में रखना होगा एंड इसमें आपको साइड में एक ज़िप भी मिल जाती है जो फंक्शनल है और क्योंकि ये कॉटन मटेरियल में है तो इसका फैब्रिक थोड़ा सा सी थ्रू है एंड ओवरऑल ये स्कर्ट पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल है और आपने ट्रायल में भी देखा ये काफ़ी अच्छी लग रही है। तो आइए चलते हैं अपनी फोर्थ और आज की वीडियो की लास्ट स्कर्ट की तरफ। गाइस, ये एक pencil skirt है जो कि नेवी ब्लू कलर पे है, जिसके ऊपर आपको रोज़ एंड लीव्स का प्रिंट देखने को मिलेगा एंड ये भी सासाफ्रास ब्रांड की ही है। इसका जो मटेरियल है वो है पॉलिएस्टर। इसकी वेस्ट इलास्टिकेटेड है। पूरी वेस्ट पे आपको कुछ इस तरह का इलास्टिक बैंड मिल जाएगा, जिसे पहनने के बाद ये बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि ये बेल्ट पैटर्न पे नहीं है।
फ्रंट या बैक कहीं पर भी इलास्टिक के मार्क्स नहीं आएंगे, बिल्कुल प्लेन शेप में रहेगी, जिसे आप ट्रायल में भी देख सकते हैं। एंड इस स्कर्ट की जो प्राइस है वो है सेवन वन नाइन। एंड जितनी भी स्कर्ट मैंने आज की वीडियो में शेयर की है इनमें आपको कोई दूसरा कलर नहीं मिलेगा, बट इसका सिमिलर पैटर्न ज़रूर मिल जाएगा। तो ये था आज का हॉल वीडियो। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी वाली स्कर्ट सबसे ज़्यादा पसंद आई है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और मैं नई नई वीडियोस आप लोगों के लिए लाती रहूँ। और जल्दी मिलेंगे एक नए हॉल वीडियो के साथ। तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, सेफ रहिए। Thank you so much for watching. Bye bye.